Arunachal Today में आप सभी दर्शकों को स्वागत है। हम आए हुए हैं Pangsau Pass, बर्मा और इंडिया का बाउंड्री में। तो यहाँ के जो है फिट इंडिया के अंतर्गत fifty Women's Trans Himalayan Expedition 2022 ये शुरू किया जा रहा है। इसमें बारह महिला पार्टिसिपेट किए जा रहे हैं। तो इसमें बचेंद्र पाल जो है पद्मश्री पद्मा भूषण अवार्डिस भी शामिल है, वो है टीम लीडर। तो यहाँ से निकल के Pangsau Pass से निकल के लेह लद्दाख तक जाएंगे। तो इस विषय में हम जानकारी के लिए उन लोगों से भी हम लोग वार्तालाप करेंगे। तो मैम, हम लोगों के लिए भी बहुत खुशी की बात है कि एक पद्मश्री अवार्ड मिलने का साथ में और ऐसा हम लोग को मौका मिल रहा है। मैम, यहाँ से आप शुरू किए तो कहाँ तक जाएंगे मैम?
यहाँ से शुरू करके हम जाएंगे Kargil, Tiger Hill, जो बहुत ही ऐतिहासिक है, जिसमें उन्नीस सौ निन्यानवे में हमारे भारतीय सेना ने पाकिस्तानियों को पछाड़ करके और वहाँ पे भारत का झंडा गाड़ा था। तो वो हमारे लिए बहुत ही इतने ऐतिहासिक जगह है वो, और वहाँ पे हमारी पूरी जर्नी हम लोग कंप्लीट करेंगे।
और मैम, और एक हम लोग को जानना था कि आपने इतना, हम लोग का इंडिया जो इतना बड़ा है, उसमें से आपने कैसे, क्यों चुना ये जो Pangsau Pass जो है?
Pangsau Pass तो बहुत ही हिस्टोरिकल है ना, बहुत ही ऐतिहासिक है। और हम ये करना चाह रहे थे कि ईस्ट टू वेस्ट, उस समय हमने बोमडिला से किया था, और इस बार हमने आ, हमारे कोई बहुत पुराने माउंटेनियर हैं, उन्होंने कहा कि अरे ये तो बहुत ही ऐतिहासिक होगा अगर आप सीधे ईस्ट से म्यांमार का बॉर्डर जो है वहाँ से शुरू करेंगे। तो ये डिसीजन हमने लिया कि ये अगर हमको परमिशन मिलती है, इससे बेहतर और क्या हो सकता है।
आपका ये जो जर्नी है, आपका मेन मोटिव क्या रहेगा मैम?
मेन मोटिव तो हमारा जो एक्सपीडिशन का टाइटल है Fit at fifty plus Women's Trans Himalayan Expedition, लोगों को ये बताना कि अगर हम फिट हैं तभी हम बहुत कुछ सपने देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं लाइफ, ज़िंदगी के हर क्षण को एंजॉय कर सकते हैं। तो यही है मेन तो कि लोग फिट रहें। और हमारे प्रधानमंत्री का जो फिट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ 2019 से, और उससे तभी से मेरा एक सपना था कि ये जो फिट इंडिया बैनर में अगर जिनको ये माना जाता है कि नहीं अब पचास साठ साल के बाद तो अब वो लोग अनफिट हो जाते हैं, लोग आराम तलब हो जाते हैं, तो मैं सोचती थी मैं तो फिट हूँ, मैं माउंटेनियर हूँ, टाटा स्टील एडवेंचर फाउंडेशन में काम करती हूँ और लोगों को ट्रेनिंग देती हूँ, मैं अभी भी फिट हूँ, तो क्यों ना पचास साठ साल से ऊपर के लोग अगर ये फिट इंडिया बैनर में इस तरीके के प्रोग्राम करेंगे तो लोगों को बहुत बड़ा मोटिवेशन होगा। क्योंकि हम तो भाषण दे के नहीं बोल रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं कि हम साठ साल से ऊपर हैं, सत्तर के आसपास जा रहे हैं, तभी भी हम लोग ये एक ये ये इतनी बड़ी एक अल्टीमेट ह्यूमन इंड्योरेंस जैसी जर्नी को हमने कर रहे हैं हम लोग। तो यही मैसेज देना है कि सारे वो विमेन हो या मैन हो या सीनियर सिटीजन्स हो, सबको कि पचास साठ साल के बाद सपने ख़त्म नहीं होते हैं, उसके बाद भी सपने बहुत कुछ देख सकते हैं और अपने को फिट रखें। क्योंकि अभी काफ़ी सालों से देखा गया कि वो जो लाइफस्टाइल वाली डिजीज़ है वो बहुत ज़्यादा हो रही है, वो डायबिटिक है या हार्ट के प्रॉब्लम्स है, बहुत सारे ऐसे डिजीज़ हैं जो कि हमारे लाइफस्टाइल की वजह से हो रही है। तो अपना लाइफस्टाइल अगर हेल्दी रखें तो आप फिट हैं तो परिवार फिट होगा, समाज फिट होगा, देश फिट होगा। तो मेन हमारा यही है सबको। और नारी सशक्तिकरण कि महिलाएं बहुत कुछ कर सकती हैं। अभी पचास साठ साल के बाद भी ये पहला ऐसा अभियान है जिसमें इस उम्र की महिलाएं, महिलाएं क्या पुरुष लोगों ने भी शायद इस उम्र में इस तरह की लंबी जर्नी नहीं तय की होगी। तो ये हमारा मेन एम एंड ऑब्जेक्टिव है।
Arunachal Today से भी आपका विश है मैम सक्सेस हो इस जर्नी को।
Thank you so much ma'am, बहुत बहुत आभारी हैं। यहाँ पे मैग्निफिसेंट नाइनटीन का जो सपोर्ट रहा है, हम लोग इंडियन हमारे आर्मी का बहुत सपोर्ट रहा है। वैसे भी मैंने पास्ट में जो भी एक्सपीडिशंस किए हैं उसमें ऐसे ऐसे जगहों में गए हैं तो जहाँ पे कि हमारे इंडियन आर्मी या पैरामिलिट्री फोर्स उनके सपोर्ट के बगैर तो कोई एक्सपीडिशन कंप्लीट ही नहीं होता है। तो वो जगह हमको आने का वो सपोर्ट रहे तभी एक हमारी जर्नी कंप्लीट हुई है और जो कि शुरुआत हो चुकी है, बहुत अच्छी शुरुआत हुई है। Thank you.
तो मैम आप लोग यहाँ से निकलेंगे तो कितना किलोमीटर कवरेज होगा?
हम्म, ये पूरा ट्रांस हिमालय जर्नी है। उसमें हमेशा ट्रांस हिमालय का मतलब ही है कि मिनिमम आपको फोर मंथ से ज़्यादा तक होना चाहिए।
और आप हिमालय की जो तीन रेंज है, है ना, higher Himalaya, middle Himalaya and lesser Himalaya, तो जो शिवालिक रेंज बोलते हैं उसके ही आसपास में आपको चलना होता है। तो ये हमारा Pangsau Pass से हमारा शुरू होगा, पूरा अरुणाचल, आसाम, वेस्ट बंगाल, फिर हम लोग सिक्किम, सिक्किम से फिर अगेन फिर वेस्ट बंगाल में एंटर होते हुए हम लोग संदकफू पास से हम लोग नेपाल में जाएंगे। नेपाल पूरा east, central and west Nepal होते हुए फिर हम लोग कुमाऊं गढ़वाल में एंटर होंगे। कुमाऊं गढ़वाल से फिर हम लोग जाएंगे गढ़वाल में, गढ़वाल से फिर Himachal, Lahaul Spiti, Leh Ladakh and Tiger Hill top जो Kargil का एरिया है जहाँ 1919 में ये वॉर हुआ था, वहाँ हम लोग जाएंगे और हमारा ये समापन करेंगे। ये टोटल 4997 किलोमीटर हम लोग का ये ट्रैकिंग है।
मैम, और आप यहाँ में आके कैसा महसूस हो रहा है और कैसा लग रहा है, जो कि मतलब जो, जो दर्शक है वो देखने को मिल रहा है, उसका क्या मैसेज रहेगा आपका?
हाँ, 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 हाँ। हमारे लिए तो ये इतना अच्छा लगा कि ये पूरा कोना है, बिल्कुल हम कभी सोच नहीं सकते थे कि हमारा देश इतना सुंदर, यहाँ के लोग इतने मिलनसार है, इतने अच्छे हैं और जैसे लगा कि कब से बिछड़े हुए हम लोग यहाँ आके मिले। और आर्मी का सपोर्ट बहुत मिला और लोकल पीपल तो बहुत ही अच्छे हैं और यहाँ की संस्कृति, यहाँ के लोग, बस थोड़ा सा और मोटिवेशन और हम एक दूसरे को जाने, तो हमको ये मौका मिला है। तो हमारी ज़रूर कोशिश रहेगी कि हम लोग यहाँ का लोकल मैनेजमेंट के साथ मिलके हम लोगों को इंटरेक्शन करें, लोकल माने लेडीज़ वुमेंस के साथ, बच्चों के साथ। और हम लोग पूरा 50 टू 70 एज की लेडीज़ महिला है, एक्सपीरियंस माउंटेनियर है, लाइफ में भी बहुत कुछ हमने देखा है। तो अगर इस एज में हम लोग इतना फिटनेस का कर सकते हैं तो हम लोग कहीं ना कहीं जहाँ से पास होंगे अरुणाचल से, तो उन लोगों को हम लोग मैसेज दें, उनकी अच्छी बातें हम सीखें और हमारे से जो है वो लोग सीखें और लाइफ को अच्छी तरह से जिए।
मैम, ये जो है Fit 50+ Women जो आप लोगों ने ट्रांस हिमालयन एक्सपीडिशन जो शुरू किए, उसका बारे में आप का तरफ से क्या शेयर करना चाहिए कि जो दर्शकों को देख के मतलब आप लोगों का ऐसा फिट हो वो महसूस कर।
तो सबसे पहले ये है कि हेल्दी रहने के लिए कोई एज लिमिट नहीं होती, कोई एज बार नहीं होता और कोई जेंडर बार नहीं होता कि भी है जेंट्स is fit रहेंगे, लेडीज़ नहीं रहेंगे, ऐसा नहीं होता। तो ये संदेश हमारा जो लेके हम लोग चल रहे हैं कि अगर आप फिट रहेंगे तो आप अगर स्वस्थ रहते हैं तो आपका परिवार भी स्वस्थ रहेगा। जनरली लोग ये सोचते हैं कि 50 साल के बाद, 60 साल के बाद हम रिटायर हो गए, अब तो बस कुछ नहीं है, अब कुछ करते नहीं, कर नहीं सकेंगे। पर ऐसा नहीं है ना। हमारे उम्र में कि देखिए आप, हमारे इस ग्रुप में देखिए आप, 68 इयर्स के हैं। आप सोचिए अगर अपने आजू बाजू में घर में अगर किसी रिश्तेदार के बारे में सोचेंगे, उनको अपने दिमाग में रख के दिखाइए, सोचिएगा कि इस उम्र के लेडीज़ लोग या जेंट्स लोग घर में बैठे रहते हैं, अपने आप को हार मानने लग जाते हैं। तो ऐसा नहीं है, ये सारे जो है फिट रहने का आपका दिमाग में है। अगर आप सोचेंगे कि मुझे फिट रहना है तो आप रह सकते हैं। हमने एक लंबी यात्रा हम लोग शुरू कर रहे हैं।
ऐसा नहीं है हमको प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे, ऐसा नहीं है कि हमको आ, हम लोग इन सब प्रॉब्लम्स को फेस करने के लिए हम लोग सब तैयार हैं। तो मेन चीज़ है कि हमारा विल पावर बहुत स्ट्रॉन्ग है। दूसरी चीज़ है हम फिटनेस के लिए बहुत शुरू से ही लगे हुए हैं, इसलिए कि यार जब फिट है तभी तो इतना एंजॉय भी कर पा रहे हैं और इतना हिमालय का इतना बड़ा पोर्शन हम लोग देखेंगे, नहीं तो इस उम्र में कौन इस अल्टीट्यूड में आने का सोचेगा। और लंबी जर्नी, पाँच महीना कोई कम नहीं है, तो पाँच महीने तो घर से दूर परेशानियों के साथ में है, लेकिन हमने वो बीड़ा उठाया है और हम अपने देश के जनता को, अपने लेडीज़ हैं जो जेंट्स हैं, उनको कहेंगे कि रिटायरमेंट के बाद भी आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छे ढंग से आप जी सकते हैं यदि आप स्वास्थ्य के बारे में सोचेंगे।